अब पधारो रामलला की खत्म हुई दूरी, राम की ayodhya अब राम से हुई पूरी। नमस्कार, ayodhya से न्यूज नेशन की इस खास पेशकश में बहुत स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूँ रंजना सिंह राठौड़। एक संघर्ष साकार हो रहा है, एक संकल्प पूरा होने वाला है, एक सपना जो अधूरा था दशकों से वो अब अपने अंतिम स्वरूप में है। ram mandir का निर्माण होने वाला है, pran pratishtha की तारीख बेहद करीब है। ऐसे में वो कहते हैं ना कि किसी भी सपने की जो शुरुआत होती है ना, वो एक संघर्ष से होती है। और इसीलिए शायद हमारे देश में आजादी के बाद किसी भी मंदिर के लिए लड़ी गई ये अब तक की सबसे बड़ी लड़ाई है। लेकिन ये आंदोलन शुरू कैसे हुआ, कौन-कौन से पड़ाव इसके बीच में आए और कैसे ये अपने अंतिम चरण तक पहुँचा, इन तमाम सवालों के जवाब देने के लिए खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। भाजपा के पूर्व सांसद और आंदोलन के मुख्य किरदार ram vilas Vedanti ji हैं। बहुत स्वागत है मान जी हमारा आपका न्यूज़ नेशन पे। देखिए, ये आंदोलन की जो शुरुआत मान जी हुई, लंबा इंतजार आप सभी ने किया। अब जब 22 जनवरी को pran pratishtha होनी है, एक पूर्ण विराम लगने वाला है संघर्ष पर, कैसा महसूस कर रहे हैं सबसे पहले?
इस समय जो प्रसन्नता संपूर्ण विश्व के हिंदू धर्मावलंबियों को है, शायद ही भारत के इतिहास में इतनी बड़ी प्रसन्नता कभी नहीं हुई होगी। या तो 15 अगस्त 1947 को जब देश आज़ाद हुआ होगा और आज़ादी के बाद विश्व में रहने वाले भारत के लोगों को प्रसन्नता हुई होगी, वही प्रसन्नता इस समय हम सब लोगों को हो रही है। मुझे ऐसा लगता है इस प्रसन्नता को प्रदान करने वाले हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। हम सब लोगों ने ये कल्पना नहीं किया था कि कभी रामलला का मंदिर भी ayodhya में बनेगा, लेकिन भगवान की कृपा से यह आंदोलन हमारे विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अशोक सिंघल जी ने प्रारंभ किया था और इस आंदोलन के बाद जनमानस को ये पता चल गया कि अब मंदिर बन करके रहेगा। babar ने लगभग 5000 हिंदुओं को मारा और हिंदुओं के खून का गारा बनाकर उसने 3 गुम्बद तैयार किया।
चौरासी कसौटी के खंभे में चौदह कसौटी खंभे बच गए जिनको नहीं तोड़ पाया।
सवाल सबसे महत्वपूर्ण है कि आंदोलन जब शुरू हुआ, आप कैसे उससे जुड़े?
आंदोलन राम जन्मभूमि का तो बहुत पहले से शुरू था। जब सन उनचास में 22 और 23 दिसंबर की रात्रि को हमारे पूज्य गुरुदेव श्री अभिराम दास जी महाराज ने राम जन्मभूमि पर रामलला को अपनी तपस्या के बल पर प्राकट्य किया, तो पहरेदार था एक मुसलमान, और उस मुसलमान से जब जज साहब ने पूछा कि तुम्हारी ड्यूटी में अंदर ये चार लोग कैसे चले गए, तो उसने कहा मैं ड्यूटी में था और किसी को जाते नहीं देखा। अचानक रात को 12 बजे ऐसा दिव्य प्रकाश हुआ जिसमें मेरी आंखें चकाचौंध हो गई।
साल 1990 का जो पूरा साल रहा वो भी बेहद महत्वपूर्ण रहा इस आंदोलन के लिहाज से। आडवाणी जी ने रथ यात्रा निकाली, उसमें आपकी भूमिका क्या रही?
जब आडवाणी जी ने रथ निकाला था तो उस रथ का स्वागत मैंने किया था ayodhya में। उनकी गिरफ्तारी हो गई थी गोपालगंज जिले बिहार में। जब वहाँ से आए तो उस रथ के साथ में हमारे नरेंद्र मोदी जी भी थे, भारत के इसमें वर्तमान प्रधानमंत्री थे, और उस मंच का संचालन मैंने किया था सरजू के तट पर, इसमें जहाँ रामपहाड़ी बनी हुई है। और सन नब्बे में बहुत भयंकर आंदोलन हुआ था जिसमें मुलायम सिंह यादव ने यहाँ पर सैकड़ों लोगों को घायल किया था। कोठारी बंधु, कोठारी बंधु के दो बेटे थे, दिगंबर अखाड़ा के रास्ते से राम जन्मभूमि की ओर जा रहे थे। हनुमानगढ़ी चौराहे पर मुलायम सिंह यादव की पुलिस की गोली लगती है उसकी छाती पर और वो धड़ाम से गिर जाता है। अपने छोटे भाई को उठाने के लिए बड़ा भाई जैसे ही नीचे झुकता है उसकी भी छाती पर गोली लगती है। मुलायम सिंह यादव के सिपाहियों ने उसको गोली मारा और उसकी भी लाश उसके ऊपर गिर जाती है। फिर भगदड़ मच जाती है, सैकड़ों लोग घायल होते हैं। दिगंबर अखाड़ा के रास्ते में जितनी दीवारें हैं, हजारों गोलियों के चिन्ह बने, एक दो नहीं हजारों। बाद में मुलायम सिंह यादव ने उसमें सीमेंट लगवा करके चूना पुतवाया था जिसको पता न चले। वो दौड़ ऐसा था कि अब लगता था कि अब इन गोलियों के सामने हम लोग टिक नहीं पाएंगे। फिर मेरी गिरफ्तारी हो गई, फिर मैं जेल चला गया। ये क्रम चलता रहा, करीब 25 बार मैं जेल गया। हमारी गिरफ्तारी Ayodhya में हुई, कभी फैजाबाद के जेल में रहता था, बस्ती में मेरी गिरफ्तार हुई, बस्ती के जेल में रहा, गोंडा में गिरफ्तारी हुई, गोंडा के जेल में रहा, बहराइच में गिरफ्तारी हुई, बहराइच में जेल में रहा, सुल्तानपुर में तो लगभग दो महीना जेल में था।
22 जनवरी का सभी को इंतजार है जब रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी और जिस तरीके से आपने वर्णन किया, मकसद यही था कि दर्शकों तक पहुंचाए कि जो अलग आंदोलन की जगह थी और उसके बाद जो सपना साकार हुआ, जो स्वरूप ले रहा है भव्य राम मंदिर, वो कितना अद्भुत होगा, उसे देखने के लिए देशवासियों की जो आंखें हैं वो तरस रही हैं। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए मान जी, और तमाम सवालों के आपने जवाब दिए।
तरस रहे।
और उम्मीद है कि अब जब राम मंदिर बनकर तैयार होगा तो देशवासियों को भी उतनी खुशी होगी जिस वक्त आपको हुई होगी जब वो बड़ा फैसला आया होगा।
चलिए, बहुत अच्छा, आप लोगों को बहुत बहुत बधाई। जय श्री राम।